नमस्कार, आप देख रहे हैं इकोनॉमी का हिसाब किताब और मैं हूं Aunindyo Chakravarty. दोस्तों, इस वक्त मिडिल क्लास महंगाई को झेल रही है, महंगाई का मार मध्यम वर्ग पर, यही है आज का टॉपिक। और अजीब बात यह है कि सरकारी आंकड़ों में दिख रहा है कि महंगाई गिर गया है, कम हो गया है, लेकिन आप पूछेंगे हमें ऐसा फील क्यों नहीं हो रहा। खैर, सरकारी आंकड़े अगर हम देखें, जिसको Retail Inflation यानी कि कंज्यूमर प्राइस इन्फ्लेशन, जो हम लोगों को एक तरीके से अफेक्ट करता है, वो महंगाई दर लगातार मई से गिर रहा है। मई में साढ़े छः परसेंट के आसपास हो गया था, वो जाकर अब चार परसेंट पर उतर आया है। क्या ये सच है? क्या ये सच में ऐसा हो रहा है? तो फिर हमें क्यों नहीं महसूस हो रहा है? हमें क्यों लग रहा है कि चीज़ों के दाम बहुत तेज़ी से बढ़ रहा है? इसका कारण ये नहीं है कि सरकार झूठ बोल रही है, इसका कारण है कि जिस तरीके से महंगाई दर नापा जाता है उस नाप में ही मिडिल क्लास को शामिल नहीं किया जाता है। क्यों? क्योंकि अगर आप देखें कि किन चीज़ों को सरकार मानती है कि किसी भी परिवार का औसतन खर्च कितना होता है, सरकार मानती है कि खाने पर छियालीस प्रतिशत खर्च किसी भी परिवार का होता है। आप जानते हैं मिडिल क्लास के लिए ऐसा नहीं होता, बीस पच्चीस प्रतिशत सबसे ज़्यादा खान पान पर मिडिल क्लास का खर्चा है। और इसी में खाने में अगर हम सिर्फ अनाज देखें, जो गेहूं, आटा, चावल, इनको देखें तो दस प्रतिशत माना जाता है किसी भी सर, परिवार का खर्चा उस पर है। मिडिल क्लास परिवार में वो दो ढाई प्रतिशत से ज़्यादा नहीं होता है। उसी तरह अगर हम देखें कि आ, आ, सरकारी आंकड़ों में घर पर खर्चा, हाउसिंग यानी रेंट हो, आप किराए पर रह रहे हैं, ई एम आई दे रहे हैं, वो कुल खर्चे का दस प्रतिशत होता है। आप जानते हैं कि आपके लिए ये बीस, पच्चीस, तीस प्रतिशत तक हो सकता है। और आ, सरकारी आंकड़ों में पेट्रोल पर खर्चा सिर्फ एक प्रतिशत है। ठीक है, किसी भी परिवार के, चाहे वो बाइक भी चलाते हो, पेट्रोल का खर्चा इस वक्त किसी भी ऐसे परिवार के लिए कम से कम दस से पंद्रह प्रतिशत है, उससे कम नहीं। पेट्रोल चाहे वो गाड़ी गाड़ी चला रहे हैं थोड़े ज़्यादा खर्च करते हैं, बाइक चला रहे हैं थोड़ा मध्यम वर्ग या निम्न मध्यम वर्ग में है, दस प्रतिशत पंद्रह प्रतिशत उनका इस वक्त पेट्रोल पर खर्च हो रहा है। तो इसीलिए जहां सरकारी आंकड़ों में चार प्रतिशत दिख रहा है महंगाई दर, असल में हमें महसूस हो रहा है मिडिल क्लास के लिए ये सात आठ प्रतिशत के आसपास होगा, क्योंकि पेट्रोल के दाम ही पिछले सितंबर की तुलना में पच्चीस प्रतिशत बढ़ गए। जो खाने का, रसोई का तेल होता है, खाना बनाते हैं, रिफाइंड ऑयल कुछ भी हो, औसतन चौंतीस प्रतिशत बढ़ गया है। जो लोग अंडा खाते हैं उनके लिए खर्चा सात प्रतिशत अंडों पर बढ़ गया है। अगर आप दालें खाते हैं ज़्यादा, वेजिटेरियन ज़्यादा खाते हैं, तो नौ प्रतिशत दाल पर आपका खर्च बढ़ गया है।
घर में जो चीज़ें हम साबुन, शैम्पू, टूथपेस्ट वगैरह यूज़ करते हैं वो सात आठ प्रतिशत बढ़ गया है। और बाकी कुछ ऐसे चीज़ें हैं जो मिडिल क्लास ज़्यादा खर्च करते हैं और बाकी लोग नहीं करते हैं, उनका अगर हम इन्फ्लेशन दर देखें, जो लोग मांस मच्छी खाते हैं उनका आठ प्रतिशत औसतन बढ़ गया है। घर में जो हम चीज़ें यूज़ करते हैं, चाहे वो बेड हो, टेबल हो, फर्नीचर हो, लाइट वगैरह, पंखा वगैरह, औसतन उसका साल में, दो साल में हम खरीदते हैं, तीन चार साल में खरीदते हैं, लेकिन महीने का औसतन अगर हम देखें तो उसका बढ़ गया है लगभग छः प्रतिशत। जो घर में आपका काम करता हो कोई, चाहे वो ड्राइवर हो या घर में खाना बनाने वाले हो, बर्तन करने वाले हो, उनका औसतन जो जो आप वेतन देते हो वो आठ प्रतिशत बढ़ गया है। केबल टीवी पर आपका खर्चा सात प्रतिशत बढ़ गया है। ये सरकारी आंकड़े हैं, बाकी चीज़ पे हो सकता है आपका अपना ज़्यादा खर्चा बढ़ा हो। और अगर आपके घर में बच्चे हों जिन जो जिनके लिए आप ट्यूटर रखते हैं या कोचिंग क्लास में भेजते हैं, उनका औसतन खर्चा सात प्रतिशत बढ़ गया। तो आप साफ देख रहे हैं कि सरकारी आंकड़ों में जो माना जाता है खर्चा, मिडिल क्लास का खर्चा उससे अलग है और मिडिल क्लास जिन चीज़ों पे खर्च करती है उनके दाम तेज़ी से बढ़ रहे हैं, इसलिए हमें ज़्यादा महसूस हो रहा है कि खर्चा बढ़ रहा है। लेकिन आने वाले दिनों में और भी बुरा हो सकता है, वो है इनपुट। जो चीज़ें हैं, इनपुट यानी कच्चा माल, जब किसी भी फैक्ट्री में सामान बनता है उसके लिए जो कच्चा माल जाता है, उन चीज़ों के दाम तेज़ी से बढ़े हैं पिछले साल की तुलना में। अगर हम जिनको मेटालिक मिनरल कहते हैं, ठीक है, मेटालिक मिनरल है जो भी जो भी मेटल का जो चीज़ें आपके घर में हो उसमें उसके काम में आते हैं, वो औसतन 33 प्रतिशत उनके दाम बढ़ गए हैं। अगर हम आयरन ओर देखें जिससे स्टील वगैरह बनता है, वो 94 प्रतिशत, चौरानवे प्रतिशत, कॉपर 13 प्रतिशत, लेड लगभग 25 प्रतिशत, लाइमस्टोन चूना लगभग 15 प्रतिशत और क्रूड पेट्रोलियम जिससे बहुत चीजें बनती है, सिर्फ पेट्रोल डीजल नहीं, <coughs> प्लास्टिक बनता है, कॉस्मेटिक तक बनता है, रबर तक बनता है, पेंट बनता है, वो बहत्तर प्रतिशत बढ़ा है। उसी तरीके से जिनको बेसिक केमिकल कहा जाता है, जो किसी भी मैन्युफैक्चरिंग प्रोसेस में लग ज़रूरी होता है, किसी भी फैक्ट्री में ज़रूरी होता है, वो बाईस प्रतिशत। प्लास्टिक और रबर, सिंथेटिक रबर जो क्रूड पेट्रोलियम से बनता है, केमिकल से बनता है, वो तेईस प्रतिशत। पेंट वगैरह जो घर में हो या फैक्ट्री में कहीं पे भी लगा रहे हो, बिल्डिंग में लगा रहे हो, ऑफिस में, ग्यारह प्रतिशत। Man made fibre, synthetic fibre, उनके दाम लगभग अट्ठारह प्रतिशत बढ़ गए हैं। बाकी अलग तरीके के केमिकल प्रोडक्ट्स जो बेसिक नहीं है, अलग बाकी केमिकल प्रोडक्ट्स, उनके भी दाम तेरह प्रतिशत। स्टील प्रोडक्ट के दाम 27 प्रतिशत। तो आप समझ सकते हैं किस तरीके से इनपुट, ये सारे इनपुट के दाम अगर बढ़ रहे हैं तो फिर जो चीज़ें हम खरीदेंगे उनके दाम भी बढ़ेंगे। तो इसलिए मैं कह रहा हूं कि आगे आने वाले दिनों में भी महंगाई की मार मिडिल क्लास पर बनी रहेगी। मिडिल क्लास को इसको झेलना पड़ेगा और इस वक्त झेलना पड़ेगा जब मिडिल क्लास की आय कम रही हो रही, यानी आमदनी अट्ठन्नी खर्चा रुपया। आज का शो यहीं तक। Newsclick देखते रहिए, हमारे इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और Newsclick को बटन दबा के ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए।